मैं उस टाइम में अगर गुवाहाटी में और रहती, मैं खुद आत्महत्या कर लेती शायद, क्योंकि मेरे से और बर्दाश्त नहीं हो रहा था।
क्यों गिरफ्तार हुई आप?
जो लोग पकड़े जाते हैं वो लोग जेल जाते हैं, गलत काम सब करते हैं।
आपके ऊपर आरोप लगाया गया कि आपने अपनी ही बेटी शीना वोरा की हत्या कर दी।
ये मीडिया वाले भी अपने टीआरपीज के लिए ऐसा आ, मैंने सनसनाटी खबर बनाते गए बनाते गए, लोग तो केस के बारे में तो भूल ही गए
कि ये जो चार्ज फ्रेम मेरे ऊपर किए जा रहे हैं इसके पीछे कोई तो है।
जी। बिल्कुल लगा मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई, मेरे को पीटर से शादी नहीं करना चाहिए था।
पीटर से आपकी मुलाकात कब हुई थी आखिरी?
उन्होंने मुझे कांटेक्ट कब किया? जब वो खुद अरेस्ट हुए।
आखिर खर्चा कैसे चलता है इंद्राणी मुखर्जी का?
पैसा एक ऐसा चीज होते हैं ना, जैसे एक हाथ से जाते हैं तो दूसरे हाथ से आते भी हैं।
क्या वाकई शीना वोरा जिंदा है? अगर आप अपराध की खबरों और खबरनवीसों के अपराध से जरा सा भी राब्ता रखते हैं तो आपको एक नाम जरूर याद होगा। वो नाम है इंद्राणी मुखर्जी का, जो 25 अगस्त 2015 को पहली बार गिरफ्तार होती हैं और 6 साल से भी ज्यादा वक्त वो जेल में गुजारती हैं, और सिर्फ इस आरोप में कि उन्होंने अपनी बेटी शीना वोरा की हत्या कर दी है। चूंकि ये मामला सब जुडिस है, मामला अदालत में है, तो इस केस के बारे में जितनी भी बातें मीडिया में कही गई हैं, सुनी गई हैं, सुनाई गई हैं, उन पे आ, उनको आप खूब देख चुके होंगे, खूब उस पे आप बात कर चुके होंगे, खूब आपने चटखारे लेकर के उनकी कहानियां सुनी भी होंगी। लेकिन उन कहानियों के पीछे असल में है क्या? क्या वाकई इंद्राणी मुखर्जी ने शीना वोरा की हत्या की थी? क्या वाकई शीना वोरा जिंदा है, जिसका दावा इंद्राणी मुखर्जी करती हैं? क्या वाकई इंद्राणी मुखर्जी को किसी ने किसी वजह से फंसाया था? वो तमाम बातें जो सिर्फ आपने चटखारे लेकर के सुनी थी, उनकी हकीकत से हमें रूबरू कराने के लिए खुद हमारे साथ मौजूद हैं इंद्राणी मुखर्जी। Thank you.
धन्यवाद।
हम शुरू करते हैं 25 अगस्त 2015 की उस तारीख से जिस दिन इंद्राणी मुखर्जी गिरफ्तार होती हैं।
जी।
क्यों गिरफ्तार हुई आप? आपके ऊपर आरोप लगा, लगाया गया कि आपने अपनी ही बेटी शीना वोरा की हत्या कर दी है।
जी, वो तो ऑलरेडी मैंने किताब में लिख चुका है कि क्या क्यों गिरफ्तार हुए, वो तो सबको मालूम है कि गिरफ्तारी क्यों हुए, लेकिन उसके पीछे मेरे जो कुछ भी जानकारी है या जो मेरे ओपिनियन है वो मैंने पूरा किताब में लिख दिया है।
हम्म। हम्म।
तो आज अगर उसमें कुछ भी सच्चाई होती तो आज मैं आपके साथ यहाँ पे बैठे हुए नहीं होते। पहले बात तो वो है।
आप गिरफ्तार होती हैं और आपके ऊपर आरोप ये लगता है कि आपने अपनी बेटी शीना वोरा की हत्या की है।
जी। जी।
इस आरोप की पुष्टि आपका एक पुराना ड्राइवर करता है, श्यामवीर राय, जो किसी वजह से गिरफ्तार होता है, ना कि इस केस में गिरफ्तार होता है, किसी दूसरी वजह से वो गिरफ्तार होता है, फिर पूरा मामला खुलता है, फिर वो दावा करता है कि आपने संजीव के साथ मिलकर के, अपने पहले पति के साथ मिलकर के शीना वोरा की हत्या की है।
जी। जी, जी। जी, जी, जी।
आप कह रही हैं कि शीना वोरा जिंदा है, आपका क्या दावा?
देखिए, आप एक्चुअली केस के बारे में पूछने से, क्योंकि केस सब जुडिस है, इसलिए मैं केस के बारे में आपको कुछ बता नहीं सकती हूँ, क्योंकि मैंने इसीलिए किताब में भी केस के बारे में मैंने कुछ नहीं लिखा है।
सब जुडिस है। हाँ बिल्कुल, वो केस के बारे में बहुत नहीं लिखा है। हम्म।
जस्ट टू पेजेस जो हमने सुप्रीम कोर्ट में जो बेल के लिए जो कुछ भी डाला है उतना ही लिखा है, क्योंकि वो ओपन कोर्ट में है।
वो लास्ट में आपने जो लिखा है।
लेकिन मैं ये आपको बता सकती हूँ कि ये पिछले दो तीन साल में दो तीन लोग आके बोले हैं कि शीना बोरा से मिल चुके हैं, वो बात तो है।
हम्म।
इतना तक भी कि एक बहुत रिनाउंड लॉयर है, इंडिया का बहुत रिनाउंड लॉयर है वो, जो शीना को बहुत अच्छी तरीका से जानते हैं, बहुत सालों से जानते हैं, पिछले बीस साल से जानते हैं।
हम्म।
तो उनका कहना है कि उन्होंने शीना से मिली है, उन्होंने खुद अपना अ, अपने कॉलीग के मोबाइल में उन्होंने वीडियो भी ले लिया, लेके वो उन्होंने वो कोर्ट में सबमिट किया, अपना सीबीआई कोर्ट में सबमिट किया।
देखा है उनका,
जो सीबीआई सीबीआई कोर्ट में देने के बाद ये अपने जो ऑनरेबल जज है उन्होंने इनफैक्ट एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ को ऑर्डर भेजा कि आप हमें वो सीसीटीवी फुटेज दीजिए। वो सीसीटीवी फुटेज अभी कोर्ट में सील्ड सबमिटेड है।
सबमिटेड है,
तो पहली बात तो ये बहुत बड़ी सोचने वाली बात है कि कोई भी कोई भी दुनिया में कोई भी कोर्ट अगर कन्विंस होते कि ये एक्चुअली ऐसा एक कुछ घटना घटा है, तो पहले तो ये ऑर्डर होते ही नहीं।
बेल ऑर्डर नहीं मिलता आपको,
फर्स्ट बेल ऑर्डर एक बात है, पहले तो मैं यहाँ पे नहीं बैठी हुई होती। दूसरी बात कि कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं मंगाते कि एक जो इंसान अगर है ही नहीं, तो कोई अगर एक लॉयर आके एफिडेविट दे के दावा करता कि मैंने ये इंसान से मिली हूँ, तो वो कोर्ट भी कभी भी, मैं वो ये मेरे ओपिनियन है कि कोर्ट अगर इतना कन्विंस है कि ऑलरेडी कुछ क्राइम हो चुका है तो वो सीसीटीवी फुटेज मांगते ही नहीं, पहले बात तो वो है। तो there is benefit of doubt already created. So कोई भी जो सिंस आप क्राइम के बात करें, ये सिर्फ अपने, क्योंकि मैं अपने केस के डिटेल में बात नहीं कर सकती हूँ, लेकिन मैंने, मैं खुद लॉयर नहीं हूँ, लेकिन इतने साल में एक ऐसे एक झूठे केस में फंस के अंदर रहने के बाद मैंने बहुत कुछ केस स्टडीज़ किए हैं।
हम्म। बिल्कुल।
पहले तो बात मेरे को जो अभी यहाँ पे समझ में आए कि इंडिया में पर्टिकुलरली लोग पहले डिसाइड कर लेते हैं कि ये गिल्टी, कोर्ट भले बोले ना बोले, लोग डिसाइड कर लेते हैं कि भाई ये तो गिल्टी है ही। इनफैक्ट कोई भी जब चार्जशीट भी आता है, चार्जशीट में प्रोसिक्यूशन भी, भले सीबीआई हो कोई भी हो, वो भी नहीं बोलते हैं कि गिल्टी है, वो बोलते हैं कि ये हमारी एलिगेशन है, वो भी कंफर्मेशन नहीं से नहीं बोलते हैं कि ऐसा हुआ है, अथॉरिटी नहीं, लेकिन नहीं, लेकिन जनता की अथॉरिटी बन जाता है कि बोलने भाई इसने तो किया ही है।
गिल्टी है। हम्म। वो बोल भी नहीं सकते, उनकी अथॉरिटी भी तो नहीं है ना कि वो बोले। हम्म।
तो यही चीज ये एक है। प्लस हम, मेरा साथ जो ये एक्सपीरियंस है, मैं खुद मीडिया इंडस्ट्री से तो हूँ, तो मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हो गई क्योंकि आ, मैं जब प्रिजन में थी या जब ये घटना घटी तो ये मीडिया वाले भी बहुत, इंक्लूडिंग योर चैनल, ओके, तो ये अपने टीआरपीस के लिए ऐसा आ, मैंने सनसनाटी खबर बनाते गए बनाते गए, लोग तो केस के बारे में तो भूल ही गए, तो एक कैरेक्टर असैसिनेशन पे आ गए, बहुत कुछ, बहुत सारे अलग-अलग ये से जो लोग मुझे जानते भी नहीं, मैंने ना कभी उन लोगों के शक्ल देखे ना कभी उनसे बात हुए, वैसे लोग भी आके मेरे बारे में राय देने लगे।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म।
तो ये एक बहुत लोग आके जानने का भी दावा किया, जो अभी ऑब्वियसली गायब है क्योंकि मैं तो बाहर हूँ, क्योंकि अभी तो बोल नहीं सकता कि मुझे जानते हैं, करेक्ट।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, हाँ।
तो ये सब चीज़ें क्या होते हैं ना, एक सबके लिए सिर्फ वो जो अक्यूज्ड है जिनके ऊपर एलिगेशन है, ये सिर्फ मेरे बारे में ही मैं नहीं बोल रही हूँ, ये बहुत एक मानसिक मानसिक त्रास होते सिर्फ उनके लिए नहीं, ये पूरे परिवार को ये कर देते हैं, क्योंकि मेरे बच्चे भी हैं या कोई भी फैमिली के बच्चे हैं, फ्रेंड्स है, ये है, को जो लोग एक्चुअली केयर करते हैं तो उनके लिए ये बहुत आई थिंक मानसिक त्रास होते हैं, क्योंकि कोई भी केस को मेरे राय से एक जो चीज़ है कोर्ट में है, जो फैक्ट्स है, फैक्ट्स रिपोर्ट करना एक अलग बात है, लेकिन ये जो सनसनी खबर बनाना एक
वो तो क्योंकि मुझे लगता है कि जो आप कह रही हैं वो एकदम बिल्कुल सच है कि मीडिया ने, हमने, हमारे तमाम साथियों ने, हमारे सीनियर्स ने वो किया।
जी जी।
आप उस इंडस्ट्री से बिलोंग करती हैं, आप भी जानती हैं वैसे लोगों को, पर्सनली जानती हैं।
जो बहुत या बहुत गलत था मेरे अभी सुप्रीम कोर्ट ने वो तीन दिन पहले वो ऑर्डर पास किया you can not
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
sensationalise any case क्योंकि कोई भी अक्यूज्ड जब तक सो इंडिया में ये चीज अभी भी समझ में लोगों को नहीं आता है कि एक allegation does not make a person a criminal only when you are convicted और वो कन्विक्शन अगर हायर कोर्ट्स में जाके आप अपील करके जीत नहीं सकते हैं तब आपको क्रिमिनल कहा जा सकता है।
अदरवाइज नहीं कहा जा सकता है।
अदरवाइज आप कैसे कह सकते हैं? यू आर कॉन्स्टिट्यूशन में है कि आप जब तक आपके गुनाह साबित नहीं होते हैं आप बेगुनाह हैं।
नहीं होते। बिल्कुल, ये मतलब टर्म है आरोपी, दोषी, मुलजिम, मुजरिम। आप मुलजिम कह सकते हैं, मुजरिम नहीं कह सकते। आप आरोपी कह सकते हैं, दोषी नहीं कह सकते।
बिल्कुल जी।
लेकिन जो 2015 का
वहां इनफैक्ट जेल में आरोपी भी नहीं कहते हैं, नहीं बंदी कहते हैं,
मुलजिम कहते होंगे, हाँ, बंदी कहते हैं, बंदी और कैदी।
कैदी भी नहीं कहते,
कैदी मतलब जो इनको दोषी हो गए वो कैदी हो गए, और जो उन पे आरोप है,
बंदी। बंदी मैंने because क्योंकि वो आप आतंक में रहते, क्योंकि जो अंडर ट्रायल्स होते हैं तो उनके क्या होता है, जैसे उनको एक होल्डिंग हाउस में रखा, अंडर ट्रायल प्रिजन भी अलग होते हैं इससे, तो वो महिला बंदी या जेंट्स बंदी, जैसे बंदी कभी ये वर्ड प्रिजन में कभी आरोपी है या ये है ऐसा कभी नहीं बोलते हैं।
हाँ, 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 जो अंडर ट्रायल्स हैं, हम्म, अलग होती है, हम्म, हम्म,
ये चीज बाहर ही खाली बोला जाता है क्योंकि ये नॉलेज बहुत लोगों को नहीं है कि जब एक एलिगेशन होते हैं वो सिर्फ एक आरोप है, आरोपी बोल सकते हैं, आरोप है, लेकिन वो दोषी नहीं बोल सकते, वही बात है।
नहीं है, आरोप है, हम्म, दोषी नहीं बोल सकते आप उसको। तो चूंकि मामला सब जुडिस है, आप इस पे बहुत ज़्यादा बात कर नहीं पाएंगी।
जी जी जी।
क्या इस सवाल का जवाब मिल सकता है कि आपको जब ये पूरा ये केस चूंकि सब जुडिस है, हम उसके डिटेल में नहीं जाते हैं, लेकिन आपको किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम पे लगा या अरेस्टिंग के ही पॉइंट ऑफ टाइम पे लगा कि ये जो चार्ज फ्रेम मेरे ऊपर किए जा रहे हैं इसके पीछे कोई तो है?
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल लगा, क्योंकि किसी को ऐसे तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि एक दिन कोई सवेरे उठ के डिसीजन लिया कि भाई आज सवेरे जाके हम इंद्राणी मुखर्जी को अरेस्ट करेंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता है।
हम्म, हम्म,
ये किसी के षड्यंत्र ज़रूर थे, क्योंकि शायद अभी क्या रीजंस थे, शायद वो मुंह बंद करके के लिए हो सकता है, कभी पैसे के वजह से हो सकता है, कुछ दुश्मन मेरे तो मेरे मैंने तो सोचा था मेरे दुश्मन है ही नहीं कोई, लेकिन क्लियरली है दुश्मन जो मैं नहीं जानती हूँ, छुपी हुई दुश्मन तो कोई तो होगा ही, जो भी है। लेकिन डेफिनेटली इसके पीछे एक बहुत षड्यंत्र है, बड़ा षड्यंत्र है, जिसके वजह से ये मेरा अरेस्ट हुआ। और ये मैं सबको, ये तो मैंने अपने किताब में भी लिखा, क्योंकि उस दिन जैसे मेरे को अनाथ आश्रम से अरेस्ट किया।
आ, जाना था नेक्स्ट डे, हाँ नेक्स्ट डे आपकी बेटी की विधि का बर्थडे था।
बेटी के जो वो जब मैं अनाथ आश्रम में मैं जब गई, वो सिर्फ मेरे पति के अलावा किसी को और नहीं मालूम था कि मैं वहाँ जा रही हूँ, कहाँ मैं जा रही हूँ, किसी को भी मालूम नहीं था। तो ये सब चीज़ें मेरे को प्रिजन में बहुत टाइम मिला सोचने के लिए ये सब बाद में, लेकिन जो भी है वो तो बीती हुई बात है। अ, फिर भी लेकिन ये तो मैं दावा से कह सकती हूँ कि मेरे अरेस्ट के पीछे ये प्लानिंग बहुत दिन से ही हो रहा था कि मेरे को कोई तरीका से तो या तो मुंह बंद करना था या तो, अ, जो भी पैसे के बारे में हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन कुछ तो था पीछे।
क्या
ऐसे नहीं तो कोई जिंदा इंसान के मर्डर के आरोप में किसी को अरेस्ट नहीं करते हैं।
क्या इसको ऐसे समझा जाए कि ये जो आपने आईएनएक्स मीडिया शुरू किया था, आपने और आपके पति पीटर पीटर मुखर्जी ने शुरू किया, आप उसके बाद में सीईओ बनी क्योंकि पीटर मुखर्जी बहुत दिलचस्पी नहीं ले रहे थे इसमें,
जी। जी, आपने एकदम वो बहुत सही बात पे टच किया, ये किसी ने भी ये बात नहीं बोला अभी तक।
और और, और पीटर मुखर्जी इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे, आप सीईओ बनी, आपने सारी चीज़ें अपने हाथ में ली, संभालने की कोशिश की। कार्ति चिदम्बरम की एंट्री होती है, पी चिदम्बरम की एंट्री होती है, सारी चीज़ें आरोप लगती हैं। 2014 में सरकार बदलती है, सरकार को शायद पता चल जाता है और उस वजह से कि आप इस मामले में सरकार की मदद कर सकती हैं, एक एंटी गवर्नमेंट है, कांग्रेस की गवर्नमेंट थी जिस दौरान आपने आईएनएक्स मीडिया में वो पूरे पैसे वाला मामला आया और गवर्नमेंट चेंज होती है 2015 में और शायद गवर्नमेंट का कोई आदमी आपको अप्रूवर बनाने के लिए ही ये काम कर रहा हो, जिस जो बाद में आप होती भी हैं, अप्रूवर बनती भी हैं, कार्ति चिदम्बरम की भी गिरफ्तारी होती है, फिर आपको बेल भी मिल जाती है। क्या इसको ऐसे देखा जाए?
आ, नहीं, मैं अभी आपको इसका बारे में दो, ये दोनों केस ही सब जुडिस है, इसलिए मैं ज़्यादा केस के बारे में नहीं बता सकती हूँ, भले वो चिदम्बरम के केस हो या मेरे केस हो, क्योंकि उन लोगों को भी मैं प्रेजुडिस नहीं कर सकती हूँ इसमें, क्योंकि वो भी अक्यूज्ड है अभी, ठीक है।
हम्म हम्म
लेकिन मैं ये चीज़ आपको दावा से बोल सकती हूँ कि जब ये सब घटनाएं घटे आईएनएक्स मीडिया में, ये चीज़ आ, मेरे पीटर से ये चीज़ बात हुई थी कि भाई हमें जो कुछ भी हुआ ये सब आ, जो तरीका से हुआ सही नहीं हुआ, लेकिन हमें ये बात बतानी चाहिए, सामने आनी चाहिए ये बात, क्योंकि हमें ये चीज़ बाद में प्रॉब्लम हो सकते हैं, क्रिएट करेगी।
क्रिएट करेगी।
और जो चीज़ ही हुआ, मेरे वो चीज़ गलत नहीं थी मेरी सोच।
हुआ भी। हम्म।
तो जब गवर्नमेंट चेंज हुआ 2014 में, उसके बाद ये चीज़ मेरे को, क्योंकि उस टाइम में हमारे पास ये मौका थे कि हम इसके बारे में और जाके रिपोर्ट कर सकते थे। लेकिन ऐसे भी होते हैं ना, ये शायद मैं किसी को इतना गलत, क्योंकि कोई ये सब मामले में पुलिस कचहरी के चक्कर में कोई भी पढ़ना नहीं चाहते हैं।
नहीं चाहता है।
और ऐसे भी हम दोनों ही इंडियन सिटीजन नहीं हैं, हम लोग बाहर रहते हैं, तो उनका भी ये था कि भाई हम ये सब में क्यों पढ़ने जाए, वो गलत भी नहीं है।
हम्म।
लेकिन जैसे जैसे टाइम, एक जो बोलते हैं ना औरत के अंदर एक इंट्यूशन होते हैं, वो इंट्यूशन मेरे अंदर में थी कि कुछ ये बात तो घूम के आने वाले है। और जैसे जैसे जितने ये चीज़ मैं प्रेश-, प्रेशराइज करते गया कि हमें बोलना चाहिए, बोलना चाहिए, अभी तो गवर्नमेंट चेंज हो गया, हमको सच बताना चाहिए जाके, तो उतना ही अभी मैं जब सोचूं, क्योंकि ये चीज़ मेरे को बहुत लोगों ने पूछे कि आपको क्या लगा था कि आपके, क्योंकि मैं पीटर के साथ कितने साल से शादीशुदा है, ऐसा तो नहीं कि वे सत्रह साल बहुत साल होते हैं, तो ऐसा नहीं कि सत्रह दिन का रिलेशन नहीं है, कि आपको कभी ऐसा एहसास नहीं हुआ कि कुछ आप, आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स थे।
हम्म। हम्म, हम्म, बिल्कुल।
अभी जब बाद में मैं जब सोचने लगी, क्योंकि क्या होता है ना, आप एक किसी इंसान के साथ जब हर समय रहते हैं, आप उनसे, आप वो आपके शौहर है, आप उनसे प्यार करते हैं, तो बहुत चीज़ें आप नज़रअंदाज करते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
आप वो रिएक्शंस भी इतने, जो प्रतिक्रियाएं इतनी नहीं देखते हैं, इतने नहीं सोचते हैं, आप इग्नोर करते हैं और जानबूझ के भी कोई लोग ओवरलुक करते हैं, क्योंकि वो रिश्ता आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं।
इग्नोर भी कर देता है आदमी उस बहुत सारी चीज़ों को। हाँ
At the end of the day हम लोग इंसान, पहले हम इंसान हैं, उसके बाद हम बिजनेसमैन हैं, बिजनेस वुमेन हैं, जो कुछ भी है, लेकिन पहले हम ह्यूमन बीइंग्स हैं।
बिल्कुल, हाँ।
तो अभी जब मैं सोचती हूँ, अभी मेरे को लगता है कि शायद एक डिस्टेंस तो हो रहा था, लेकिन वो डिस्टेंस क्यों हो रहा था मुझे समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि ऐसा नहीं कि हमारे बीच में कोई तीसरे इंसान, कोई औरत आए या कोई दूसरे, अ, मर्द आए, ऐसा तो कुछ पर्सनल कुछ ही नहीं थे। लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा हो सकता है क्योंकि ये चीज़ एक पीटर में भी शायद नर्वसनेस आने लगे कि कहीं ये जाके मुंह ना खोल दे।
क्योंकि मैं भी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, तो वो शायद शायद, लेकिन जब तक मैं कॉन्फर्मे कॉन्फर्मेशन से ये नहीं बोल सकती कि इसी के वजह से मेरी अरेस्ट हुई, क्योंकि ये भी बात सही है कि मैंने खुद से प्रोएक्टिवली मैंने इनफैक्ट जब उस टाइम में finance minister, home minister mister Arun Jaitley को मैंने खुद से चिट्ठी लिखी थी कि ऐसा ऐसा हुआ है।
Arun Jaitley थे। हम्म।
उसके बाद ये सब एक्टिवेट हुआ है, because मेरे को मालूम है कि जब डॉक्यूमेंटेशन दिखेगा, डॉक्यूमेंटेड प्रूफ तो है, ये तो एक ऐसा नहीं है कि कोई भी फाइनेंशियल फ्रॉड जब होता है या फाइनेंशियल केस होते हैं उसमें सब प्रूफ डॉक्यूमेंटेड प्रूफ होते हैं, तो उसके बुनियाद पे ही बाकी सब बनते हैं।
हम्म।
तो जो भी है, तो षड्यंत्र के मामले में ये ऐसा, लेकिन मेरे को नहीं लगता है कि मेरे अरेस्ट उसके वजह से हुआ कि मैं जाके उसमें अप्रूवर बनूं, उसके वजह से नहीं हुआ है।
नहीं हुआ।
लेकिन मुझे लगता है कि क्योंकि अरेस्ट मुझे राकेश मारिया ने किया था, जो राकेश मारिया ये गवर्नमेंट के नहीं थे, वो दूसरे गवर्नमेंट के थे।
बिल्कुल, मैं नहीं थे, हाँ। हाँ, बिल्कुल।
तो गवर्नमेंट चेंज होने के साथ साथ ही कुछ महीने बाद ही मेरा अरेस्ट क्यों हुआ, फिर क्यों हुआ? तो ये बहुत सोचने वाली बात है, राइट?
राइट।
वो सबसे बड़ी बात वो है कि मेरे फिर राकेश मारिया रिटायर होने के लिए शायद तीस दिन बचे थे, तो आखिरी केस था, आखिरी टाइम था।
आखिरी केस था उनका, बड़ा केस।
उसके बाद वो पिछले गवर्नमेंट का शायद कोई ऑफिसर्स भी नहीं रहता है, तो उस टाइम में मेरा उनके हाथ में अरेस्ट। और ऐसा भी है जो अभी जब मैंने बहुत कुछ स्टडी किया कि जो खार पुलिस स्टेशन जो मुझे अरेस्ट किया था उसमें धीरे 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 जो विद इन थ्री फोर मंथ्स जो उनके जो कोर टीम है वो कोर टीम को धीरे धीरे वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जा रहा था, जो मेरा केस में जो ये कर रहे हैं।
क्यों? क्योंकि आपने जो किताब में लिखा है कि भाई आपका केस जो आप ज्यूरिडिक्शन था वो दूसरा थाना था, अरेस्टिंग किसी दूसरे थाने में होती है।
या फिर आप खुद ही सोच लीजिए, तो ये षड्यंत्र नहीं है तो क्या है?
और फिर बात शुरू होती है कि इंद्राणी मुखर्जी वो हैं जिन्होंने शीना वोरा को और मिखाइल को, जो कि उनके बच्चे हैं, उनको अपने भाई और बहन की तरह ट्रीट किया या भाई और बहन की तरह दुनिया के सामने पेश किया।
जी। जी।
क्यों किया, इसका जवाब इस किताब में बहुत अच्छे से है।
जी।
जी।
फिर भी अगर आप बताना चाहें तो कि आखिर मजबूरी जो आपकी मैं समझ सकता हूँ कि इस किताब में है वो पूरी चीज़ें।
नहीं, बट हाँ जी, इस जी, सारी चीज़ें तो एक तो किताब में ऑलरेडी लिखी हुई है कि वैसा देखिए ये जो अ, दोनों जब मेरे शीना और मिखाइल जब पैदा हुए, डिटेल्स तो उनके है कि कैसे हुआ, क्या कैसे ये है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लोग एक चीज़ भूल जाते हैं कि मैं तब माइनर थी, मैं अडल्ट भी नहीं थी। पहले बात पहले बात तो वो है।
16 साल की थी आप।
दूसरी बात, जब एक 16 साल या 18 साल की जब कोई भी महिला या ल, अभी तो हम 18 साल या 16 साल की किसी को सब हम बच्चे की तरह ही ये करते, बच्चे ही है।
हम्म, बिल्कुल है, बच्चे ही हैं।
अ, तो उस टाइम में उनके पास ना डिसीजन लेने के पावर होते हैं, वो डिसीजंस बहुत सारे घर के बड़े बुजुर्ग लेते हैं, पहले बात वो है। ना ही कोई उस एज में फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होते हैं। कभी-कभी हम जब, मैं जब कभी-कभी सोचती हूँ, आज भी कभी-कभी सोचती हूँ कि अगर मैं शीना और मिखाइल को सोचिए कि अपने साथ कैलकाटा में लेके उस टाइम में चली जाती तो क्या वो सही डिसीजन होते। तो आज भी मैं जब सोचती हूँ कि वो बिल्कुल सही डिसीजन नहीं होते कि मैं अगर तब खुद स्टूडेंट थी, मेरे अकाउंट में तब फाइव थाउजेंड रुपीज़ थे, पाँच हज़ार रुपया मेरे अकाउंट में थे, मैं वो लिखी।
बिल्कुल,
तो मैं खुद एक टाइम में अगर मैं मैगी खाती थी तो शाम के टाइम में मैं सोचती थी मैं अब मैं और डिनर नहीं खा पाऊंगी। वैसे हाँ, स्टूडेंट थी मैं, 18 साल की स्टूडेंट थी, जो कुछ भी मेरे को अपना एजुकेशन में ये करना था, प्लस मैं साइड बाय साइड में जॉब भी करती थी, राइट।
क्योंकि पैसे नहीं है आपके पास। हम्म। हम्म।
तो उस टाइम में मैं दो बच्चों को, एक नाबालिग लड़की, दो बच्चों को खुद पढ़ के, और मैं बहुत अच्छी स्टूडेंट थी, हमेशा टॉपर थी मैं, तो मैं क्या उन बच्चों के साथ मैं न्याय, ये एक, एक मिनट के लिए अगर भूल भी जाए कि वो मेरे बच्चे, किसी के भी, मैं अगर दो बच्चे लेके आते, क्या मैं उनको, उनके साथ वो न्याय होते?
ये हाँ, टॉपर थी आप।
तब लोग उंगली उठाते। अगर कुछ उन लोगों के साथ उस टाइम में गलत होते तो वो जिम्मेदारी, आज तो सब लोग बैठ के बड़े-बड़े लिविंग रूम में, बड़े-बड़े सब दिल्ली के बड़े-बड़े महलों में, बॉम्बे के बड़े-बड़े महलों में बैठ के सब लोग ये जजमेंट दे देते, उसने कैसे छोड़ दिया, कैसे छोड़ दे, मैं रास्ता में नहीं छोड़ा। पहले बात तो वो है, उन लोगों के लिए जो उस टाइम में जो सही थे मैंने वो किया। लेकिन इसमें ये भी और एक बात है, ये भी लोग अगर सवाल करें कि मैं गुवाहाटी में क्यों नहीं रह गई फिर, क्योंकि मेरे से उस टाइम में और बर्दाश्त नहीं हो पाया, नहीं हो पाया।
वो नहीं हो सकता था, बिल्कुल। अब
मैं ये जो मेरे साथ जो हो रहा था, जो बहुत लोग हर चीज़ के एक सीमा होते हैं और वो जब सीमा पार हो जाते हैं उसके बाद शायद मैं उस टाइम में अगर गुवाहाटी में और रहती मैं खुद आत्महत्या कर लेती शायद, क्योंकि मेरे से और बर्दाश्त नहीं हो रहा था।
बिल्कुल है,
बस I could not deal with the abuse any more और मेरे उस टाइम में और कोई रास्ता ही नहीं था। लेकिन जब ये भी सोचने की बात है कि जब मैं एबल और केपेबल थे, जब मेरे पास फाइनेंशियली मैं इंडिपेंडेंट थी, तब मैं खुद के बच्चों को अपने पास मैं लेके आई। या मैंने अपनी जब मेरी मेरी फादर ने मेरे साथ गलत किया, मेरी माँ भी मेरे साथ जैसे मेरे आ, मेरे को सपोर्ट करना, मुझे सपोर्ट करना चाहिए था, वैसे सपोर्ट नहीं नहीं मिला।
बिल्कुल वैसा सपोर्ट नहीं मिला।
शायद उनके मजबूरियाँ थे। लेकिन जब वो खुद बुजुर्ग हो गए, उनको जब फाइनेंशियल सपोर्ट थे चाहिए थे, उन्होंने जब मेरे प, मेरे पास उन्होंने आके ये किया कि हमें सपोर्ट चाहिए, तो मैंने उस टाइम में ये नहीं सोचा कि भाई मेरे साथ आपने गलत किया तो मैं आपको कुछ मदद नहीं, आप आप अपनी ज़िंदगी जी जिए, ऐसा नहीं।
तो वो आपने किया,
क्योंकि हम अभी भी ये विश्वास करते हैं कि हम माँ बाप को भगवान के जगह देते हैं, भले वो गलत क्यों ना हो। और मैंने आखिरी आखिरी ये तक मैंने उनको सपोर्ट किया। मेरी मम्मी पापा, मैं जब जेल में थी तब मेरी मम्मी पापा गुजर गए। मैं कोर्ट से परमिशन लेके मैं अंतिम संस्कार जाके किया। तो मैं लास्ट तक मेरा जो ड्यूटी था, और उस दिन मैं बहुत रोई, शायद जो एक्चुअल जो बोलते हैं ना फॉरगिवनेस जो था, मैंने पापा को उस दिन मैंने अपना दिल से मैंने माफ़ किया कि अभी उनके आत्मा को शांति मिले, मेरे तरफ से मैंने आज़ाद कर दिया।
शांति मिले।
मुझे जो कुछ भी रिस्पॉन्सिबिलिटी या अपना कर्तव्य निभाना था मेरे सोच में, भले लोग जो कि कुछ भी ना सोचे, लेकिन मेरे तरफ से मुझे जो कुछ भी अपना कर्तव्य निभाना था मैंने निभाया। अभी आगे उसमें अगर किसी और को क्रिटिसाइज करना है, वो उनका बैगेज है, वो उनका माइंड में है, मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अच्छा, तीन बच्चे आपके, शीना वोरा, मिखाइल वोरा और विधि।
जी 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 विधि जी।
शीना वोरा की बात हो ही चुकी है, चूंकि सब जुडिस मामला है, आपके दावे अलग हैं, पुलिस के दावे अलग हैं, उसको छोड़। कहाँ है अब ये दोनों लोग, मिखाइल और विधि? किस संपर्क है आपका?
मिखाइल तो हाँ, मिखाइल गुवाहाटी में है, लेकिन हम संपर्क नहीं कर सकते।
हम्म।
उन्होंने भी मेरे से खुद से संपर्क नहीं किया, लेकिन ऐसे मैं संपर्क नहीं कर सकती हूँ क्योंकि वो विटनेस है और उनको रिकॉल भी किया जाएगा। तो विधि तो ऑब्वियसली टच में है। विधि स्पेन में रहती है, वो अपनी मास्टर्स कर रही है लेरोश में, तो अभी फ़िलहाल तो वो इंडिया में आई हुई है छुट्टियों में।
उन्होंने भी किताब लिखी है अपनी, डेविल्स डॉटर।
हाँ, उन्होंने भी, वो भी बहुत प्रेशर में उन्होंने लिखी है, पर वो भी मैंने वर्णन किया है इसमें और सब कुछ है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, इसमें सब कुछ है,
तो लेकिन वही बात है कि मैं सोचती हूँ कि लोगों से, हर इंसान से गलतियाँ होते हैं, भले कोई भी हो। मुझसे भी बहुत सारे ज़िंदगी में गलतियाँ हुई है, आपसे भी हुई होंगी ज़िंदगी में। अगर कोई बोले कि मैंने कभी कुछ गलत नहीं किया है तो वो तो एकदम, हाँ, वो तो एकदम बहुत ही झूठा इंसान है फिर।
ऐसा तो हो ही नहीं सकता। क्योंकि आप जब गलतियों की बात कर रही हैं तो आपको कभी ये लगा क्या कि सिद्धार्थ से शादी ना करके आपने गलती कर दी?
या हाँ, नहीं, मुझे कभी नहीं लगा, क्योंकि मैं जो इंसान के साथ खुश नहीं रह सकती हूँ तो जी, लेकिन मैं खुद अगर खुश नहीं रह सकती हूँ तो मैं वो इंसान को कभी मैं खुशियाँ नहीं दे सकती हूँ।
क्योंकि पीटर मिखाइल के फादर तो वही हैं,
लेकिन मुझे एक एक चीज़ मैं सोचती हूँ जो मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई, मेरे को पीटर से शादी नहीं करना चाहिए था। वो मेरी सबसे, अगर आप पूछे कि मैंने ज़िंदगी में सबसे बड़ा गलती क्या किया, मैं तो वही सोचूंगी कि अगर मेरा पीटर से, मैं पीटर से नहीं मिलती तो ये सब तो होता ही नहीं, ना ही मैं कभी जेल जाती, ना ही कभी ये सब।
क्योंकि फिर तो वो आईनॉक्स मीडिया और तमाम इतने पैसे नहीं आते आपके पास, लेकिन ये भी तो होता है।
नहीं तो पैसे तो फिर भी थे, मेरा तो आईएनएक्स तो मेरा कंपनी ऐसे ही थे, तो तभी भी मैं जब जो कुछ कर रही थी, अब भी मैं तब भी, भी दुनिया घूमती थी, तभी भी मैं अच्छे जगह में ही रहती थी, अच्छे प्रिविलेजेस ही थे। तो ऐसा नहीं कि उसके बाद मैं कुछ अलग ये हो गया, ऐसा नहीं है। तो वही लाइफस्टाइल में जीत जी रही थी। तो लेकिन यस, गलतियां यही थी कि शायद ये तो मैं अभी भी रोज़ हमेशा ये चीज़ कि उनसे मुलाकात नहीं होना चाहिए था, पर हो भी गया तो मुझे इतनी जल्दबाजी से उनसे शादी नहीं करनी चाहिए थी, मुझे उनको परख के फिर शादी करनी चाहिए थी, वही मेरा गलती था।
ये रियलाइजेशन तब होता है कि आपको जब आप जेल में बैठी हैं, पीटर आप बार बार बुलाते हैं पीटर को, पीटर आपसे मिलने नहीं आते हैं, और फिर आपको लगता है कि ये कहीं किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे ये सब कुछ कहीं उन्हीं का तो रचा हुआ नहीं है।
जी। जी जी जी, एक ऑब्वियसली नहीं तो क्यों आपसे मिलने नहीं आएंगे? आपकी पत्नी एक इतनी बड़ी आरोप में अरेस्ट हुए हैं, और मैं तो बहुत कुछ बुक में लिखी है कि जब मेरी अरेस्ट हुई है उसके अगले एक महीना ने पीटर ने क्या क्या किया है, घर से लेके पैसा से लेके ज्वेलरी से लेके, जो इंसान को आपके पत्नी अरेस्ट हुए हैं, जो जो लेडी ने कभी, जो महिला ने जिंदगी में एक पुलिस चौकी नहीं देखी है, वो जेल तक पहुंच गई।
बिल्कुल है।
आप अपनी सिक्सटीएथ बर्थडे प्लान कर रहे हो, पूरे दुनिया से लोगों को बुला रहे हो बर्थडे मनाने के लिए। ऐसा तो मैंने, ये तो चमत्कार वाली बात हो गई। ऐसा तो कभी मैंने ना जिंदगी में ना मैंने कभी सुना है ना कभी मिला है किसी से।
क्योंकि जब उस समय केस चला तो पीटर के भी अलग अलग वर्जन आए थे, शीना को लेकर के, मिखाइल को लेकर के, विधि को लेकर के, वो तो पूरी दुनिया ने देखा ही है, आपने भी देखा होगा।
तो वही बात है। तो कौन पति पहले दिन में, अरेस्ट के दिन में पहले तो जाके सोसाइटी में बोलते हैं कि भाई ट्रांसफ़र रोको घर का, या ज्वेलरी शिफ्ट करते हैं, या पैसा शिफ्ट करते हैं, या कौन पति जाके 20 लोगों को इंटरव्यू अलग-अलग देते हैं। और आप, आपके पास सब कुछ थे। पहले बात तो है आप दौड़ भाग करोगे कि पहले आप अपनी बीवी को बाहर निकालो, भले एक मिनट के लिए।
उसको बाहर निकालो जेल से,
अब अगर आप ये भी सोच लीजिए कि आपके बीवी गलत है, फिर भी, फिर भी इसीलिए परिवार इसीलिए होते हैं आपके साथ।
तो भी निकालेंगे बाहर। हम्म, हर सुख दुख में खड़ा रहेगा वही तो परिवार है।
हर सुख दुख में तो सुख, सुख के टाइम में मेरे साथ खड़ा होने के लिए मेरे को पति नहीं चाहिए, ना ही परिवार चाहिए। तो इसीलिए, इसीलिए मैंने डिवोर्स, उनको डिवोर्स के लिए अप्लाई किया था जब मैं प्रिजन में थी, क्योंकि ये सब मुझे भी, उन्होंने मुझे कांटेक्ट कब किया, जब वो खुद अरेस्ट हुए, उसके बाद उन्होंने कांटेक्ट, लेकिन तब, तब
और फेस टू फेस भी आप तभी हुए जब आप कोर्ट में गए हैं।
बिल्कुल, तो लेकिन तब तक मैं मजबूत बन चुकी थी। वो तीन महीना ने मुझे बहुत कुछ, अढ़ाई महीना बाद पीटर के अरेस्ट हुए, बहुत कुछ, और बहुत लोगों ने बहुत चीज़ें नोटिस किए। इनफैक्ट जब इनफैक्ट जिस दिन पीटर की अरेस्ट हुई उस दिन एक, मेरे को याद नहीं है कौन सा चैनल में एक जर्नलिस्ट ने बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ नोटिस किया और उस पर कमेंट भी किया था कि मैंने जब वो वैन से, पुलिस वैन से निकला पहले बार मैंने अपना, क्योंकि नॉर्मली बहुत मीडिया फोटोज़ लेते तो फेस कवर रखते हैं, तो फेस कवर था, मैंने पूरा फेस खोल के मैंने कैमरा में मैंने बोला दैट I have been framed.
हम्म, फेस कवर था।
And तो उन्होंने बोला कि, और जब किसी ने मेरे को पूछा कि हैज़ पीटर फ्रेम्ड यू, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा, वो फर्स्ट जवाब सवाल था हैज़ पीटर फ्रेम्ड यू, क्योंकि लोगों का दिमाग में शायद ये बात आया तब, नहीं तो क्यों पूछता। ये किसी ने पूछा क्या हैव यू बीन फ्रेम्ड, तो मैंने बोला yes I have been framed, तो मैंने उसका जवाब नहीं दिया।
हम्म।
लेकिन वो जो लेडी जर्नलिस्ट थे उन्होंने बोला कि ये जो उन्होंने खड़ा होके जो अपना फेस दिखाया ये एक शायद साइन है। और उन्होंने बहुत अच्छा ये चीज़ ऑब्जर्व किया कि उन्होंने बोला कि ये शायद इंद्राणी मुखर्जी का चुनौती है कि मैं अब लड़ूंगी, लड़ूंगी, मैं अकेली हूँ लेकिन मैं लड़ूंगी और मैं नहीं छोड़ूंगी जिन लोगों को, जिन लोगों ने मेरा साथ गलत किया, वही बात है। तो नहीं छोड़ूंगी वाला मैंने नहीं सोचा था, लेकिन लड़ूंगी मैंने सोचा था, तो वो डेफिनेटली सोच, इसीलिए मेरे को अटूट रहना, जो ये किताब के नाम है अनब्रोकन, अटूट रहना बहुत ज़रूरी था मेरे लिए।
आप अब भी लड़ रही हैं। अभी जैसे एक इंटरेस्ट ये है लोगों का कि शीना वोरा मर्डर केस में इंद्राणी मुखर्जी गिरफ्तार होती हैं, indrani mukherjee top 50 business women हैं, Pete in the world, Peter Mukerjea की पत्नी हैं, मीडिया टाइकून हैं, एचआर कंसल्टेंसी चलाती हैं, सब कुछ अथाह पैसा है, अथाह पावर है, सारी चीज़ों के बावजूद वो गिरफ्तार होती हैं।
in the world,
6 साल से ज़्यादा का वक्त वो जेल में गुजारती हैं, वो बाहर आती हैं, पीटर मुखर्जी से उनका अलगाव हो जाता है, तलाक हो जाता है। अब भी लोगों की दिलचस्पी इस बात में है कि इंद्राणी मुखर्जी आज भी वही लेविश लाइफ मेंटेन कैसे कर पा रही हैं, आखिर खर्चा कैसे चलता है इंद्राणी मुखर्जी का, क्योंकि वो एचआर फर्म चलती है, आईएनएक्स मीडिया रहा नहीं, कैसे मेंटेन कर पाती हैं इंद्राणी मुखर्जी अपने सारे खर्चे, विधि के खर्चे चूंकि उनकी बेटी है, मिखाइल के खर्चे, कोर्ट केसेस चूंकि मुकुल रोहतगी जैसे बड़े नाम इसमें शामिल हैं जिनके एक हियरिंग की फीस लाखों में होती है, कैसे फेस करती हैं इंद्राणी मुखर्जी?
जी, जी जी। एक बात तो ये है कि बीइंग अ बिजनेस वुमन, मैं पूरी ज़िंदगी बिजनेस ही की, सेविंग्स अपने हैं, सेविंग्स काफ़ी है, काफ़ी कुछ ऑब्वियसली सेविंग्स के ज़रिए बहुत कुछ अपना इनकम भी होते रहता है।
हम्म।
सो, और लोग जैसे सोचते हैं मैं एक बहुत लैविश लाइफ लीड करती हूँ, मैं पहले भी कभी भी लैविश लाइफ नहीं लीड करती हूँ, नहीं करती थी। तो जो जिनके पास पैसे होते हैं और वो लैविश लाइफ नहीं लीड करते हैं तो उनके पास पैसे और बढ़ते हैं, घटते नहीं है कभी भी। <laughs> तो ये तो एक बात है। और बाकी जैसे मैं ये भी सोचती हूँ कि पैसा एक ऐसा चीज़ होते हैं ना, जैसे एक हाथ से जाते हैं तो दूसरे हाथ से आते भी हैं। तो हमारे में एक कहावत है, आप हाथ ऐसे रखोगे तो भगवान भी हाथ ऐसे ही रखते हैं, आप हाथ ऐसे रखोगे तो अब ऐसे ही रखो रखोगे हाथ <laughs> बस भगवान भी ऐसे कर देते हैं। तो मैं जितने अपनी तरीका से जितने लोगों को मैं मदद भी कर सकती हूँ, वो भी मैं करती हूँ, मदद भी करती हूँ और जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो तो निभाना ही है। अभी लॉयर्स अगर मेरे लिए ये मेरे केस लड़ रहे हैं या मुझे बेल दिलाए हैं, तो उन लोगों को तो फीस, क्योंकि वो लोग मेहनत कर रहे हैं, तो मुझे उनको देना, तो पैसा तो आ ही जाता है, पैसा तो क्या आते हैं जाते हैं बस।
मेहनत कर रहे हैं।
ये तो
नहीं, क्योंकि इसमें दिलचस्पी है लोगों की कि आखिर इंद्राणी मुखर्जी अब क्या करती हैं। पहले तो चलिए आईएनएक्स मीडिया की सीईओ थी।
नहीं, अभी तो मैं जैसे ये मैंने बुक भी लिखी हूँ, फिर अपने जो ये है अपने क्या बोलते हैं सेविंग्स वगैरह से मेरा इंटरेस्ट वगैरह भी आता है, प्रॉपर्टीज भी मेरे हैं जो रेंट पे है, तो चल जाती है बस।
हम्म।
इंसान को क्या दो वक्त की दाल रोटी चाहिए बस।
नहीं, वो तो दाल रोटी तो देखिए मिडिल मिडिल क्लास की होती है दाल रोटी, क्योंकि अपर मिडिल क्लास
नहीं नहीं, बस मैं हम भी मैं सोना नहीं खाती हूँ, मैं दाल रोटी ही खाती हूँ बस।
नहीं, मैं मैं उसलिए नहीं कर, आप आप सोचिए ना, जैसे आपने एक जिक्र किया है इसमें एक पुलिस वाले का, सीबीआई ऑफिसर का, कि वो चूंकि बिहार से आता बिलोंग करता है और उस क्लास से बिलोंग करता है जो हायर क्लास में क्या होता है उसको वो सोच भी नहीं सकता।
<laughs>
हम जैसे लोग भी जो लोग आते हैं, हम लोग चूंकि हम मैं भी गांव का हूँ बिल्कुल, तो हायर क्लास के बारे में सोच नहीं सकते।
जी बिल्कुल।
हमारे दिमाग में एक बनी बनाई जो सोच होती है ना हायर क्लास की, वो फिल्मों के जरिए आती है।
जी।
इतना बड़ा बंगला होता है, इतना बड़ा स्विमिंग पूल होता है, ये सारी दुनिया की सारी सुविधाएं होती हैं। और इंद्राणी मुखर्जी के पास तो ऑब्वियस होगी, क्योंकि वो तो दुनिया की टॉप फिफ्टी बिजनेस वुमन है।
जी। जी। जी।
ऐसा कुछ है क्या अभी आपके पास?
नहीं, ऐसा तो है, जो कुछ भी है वो तो है ही, क्योंकि जो हमने जो कुछ भी बहुत मेहनत से बनाए हैं, मैंने तो एटलीस्ट मैं दावा से कह सकती हूँ कि मेरे ज़िंदगी में मैंने जो कुछ भी बनाया है, कमाया है, ईमानदारी से कमाया है और ईमानदारी से मैंने खड़े किए हैं और बनाए हैं।
है, हाँ। क्योंकि इस आपने लिखा है इस पूरी किताब में कि आप जब कोलकाता पढ़ने जाती हैं उसी समय आप नौकरी नाइट आउट करती हैं, आपको मजा आता है, फिर उसके लिए पैसे चाहिए तो फिर आप पार्ट टाइम जॉब करना शुरू करती हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, मैं बहुत बिल्कुल बिल्कुल। तो मैंने कभी ज़िंदगी में मैंने जो कुछ भी अपने बहुत मेहनत से मैंने कमाया है, तो जो इंसान मेहनत से कमाते हैं तो वो बहुत बचा के भी रखते हैं, क्योंकि मेरे कोई चीज़ आसानी ऐसे नहीं आए हैं। तो मैं जब भी आईएनएक्स मीडिया भी चलाती थी, किसी और के उसमें दिलचस्पी है या नहीं है मुझे नहीं मालूम था और मैं उसमें कमेंट करना भी नहीं चाहती हूँ, लेकिन मैं 16 से 20 घंटा काम करती थी। आप वही इंडस्ट्री से हो, आपको मालूम भी होगा।
बिल्कुल है कि हाँ।
तो फिर वही बात है। तो आज भी मैं जो कुछ भी करती हूँ, मैं बहुत दिल लगा के करती हूँ और बहुत मेहनत से करती हूँ। तो अभी मैं सेकंड बुक लिखने भी शुरू कर दिया, तो ऑलरेडी सो अभी वो नहीं बताएंगे, नहीं तो अगले इंटरव्यू कैसे हो पाएंगे।
किस चीज़ पे है वो? अच्छा। <laughs> नहीं बिल्कुल, अगला इंटरव्यू तो होगा ही होगा।
आ, तो वो तो एक बात है कि मैं शुरू से
ये जो सारी चूंकि एक आपने अच्छे लाइफ स्टाइल जी थी 25 अगस्त 2015 से पहले, बहुत अच्छी लाइफ स्टाइल रही है।
जी। जी।
अचानक से वो पूरा पूरी लाइफ चेंज होती है और आप एक वैसी जेल चली जाती हैं, भायखला जेल, विमेन प्रिजनर में, जिसको आपने कभी देखा नहीं था।
जी। जी।
और जब आप वहाँ से 18 मई 2022 को निकलती हैं तो फिर आप जैसा इनिशिएटिव बता रही हैं सारी महिला, ये सारी सीख क्या जेल की है कि आपने जेल में बहुत, क्योंकि जब आप टॉप पे बैठे होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें नहीं दिखती, हो सकता है कि आप पैरेलल देखते हैं, आप अपने ही जैसे लोगों से मिलते हैं, आप अपने ही जैसे लोगों के साथ उठते बैठते हैं, और फिर आप अचानक से एक ऐसी जगह पे चले जाते हैं जहाँ पे आपको समझ ही में नहीं आता कि ये है क्या।
बिल्कुल नहीं दिखते हैं, एकदम सही, बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या ये पूरी लर्निंग क्या रही है पूरी इस जो
लर्निंग यही है कि अम, दो चीज़ें हैं। एक तो जैसे मैं सब अलग-अलग अ, जो लेवल से लोग आते हैं, अलग-अलग बैकग्राउंड से लोग आते हैं, अलग-अलग धर्म, जाति, प्लस अलग-अलग के, केसेस अलग-अलग, कोई-कोई लोग उसमें निर्दोष है, कोई-कोई लोग दोषी है, जो हैबिचुअल क्रिमिनल्स भी है, और अ, वैसे लोगों से मैं मिली।
केसेस अलग-अलग बिल्कुल हैं,
लेकिन एक चीज़ में मुझ में एहसास हुई कि हर इंसान में, भले वो हैबिचुअल क्रिमिनल भी क्यों ना हो, हर इंसान में ना अच्छाइयाँ भी होते हैं, बुराइयाँ भी होते हैं। तो हम जैसे समाज में ये कर देते ना कि एक कोई अगर कन्विक्ट भी हो गए कि वो इंसान एकदम बिल्कुल बुरा है, वैसा नहीं होता है। तो उसमें भी अच्छाइयाँ है। और ये जो अच्छे बुरे जो लोग पकड़े जाते हैं वो लोग जेल जाते हैं, गलत काम सब करते हैं। ये चीज़ तो मैंने एक बहुत बड़ा लर्निंग है जेल में। और जो एक्चुअली वो सब चीज़ों में जो गैंगस्टर्स में बड़े-बड़े लोग तो अभी भी जो एक पूरी किसी ने एक इतना छोटा सा एक कोई गांजा बेच दिया, उसको पकड़ के डाल दिया, अभी जो सबसे बड़ा रैकेट चला रहे हैं पूछा नहीं, उसको टच ही नहीं कर सकते हैं, कौन टच करेगा उसको।
उसको कोई को नहीं पूछता है।
बात तो वो है, सच्चाई तो ये है, पहले बात वो है। दूसरी बात आ, ये है कि मैंने आ, अभी बाहर निकल के ना एक चीज़ मैंने रियलाइज़ किया, ये जो हम खून के रिश्ते, ये मेरे खून के बच्चे हैं, ये मेरे खून के भाई है, ये है, ये चीज़ मेरे दिमाग से बिल्कुल निकल गया है। क्योंकि मैं अभी किसी के भी बच्चे को या किसी के भी भाई को, किसी से भी या कोई भी ऐसे उतने ही मैं प्यार से, उतने वही नज़रिया से देख सकती हूँ जो मैं अपनी बच्चों को देखती हूँ। मेरे लिए, उनके लिए थोड़ा भी मेरे को कोई भी ये कम ज़्यादा नहीं है। मेरे जो वो जो खून के रिश्ते वाला चीज़ से मेरा पूरे, क्योंकि खून के रिश्ते ये हमारे सोच है बस, और कुछ नहीं है। क्योंकि जो मेरे खून के रिश्ते नहीं थे वो लोग सारे उन्हीं लोगों ने मेरे साथ दिए, भले ही वो बाहर से हो या प्रिजन के अंदर में हो। और अ, मेरे ख्याल से हम जितने लोगों को जिस अपने हैसियत के हिसाब से हम जितने मदद कर सकते हैं हमें करना चाहिए। किसी और के मुस्कुराहट, आपके कोई कार्य से किसी और के शक्ल में अगर मुस्कुराहट आते हैं, सबसे बड़ी खुशी वही होती है।
अच्छा, अब आखिरी सवाल इसको रखते हैं और इस किताब की बात करते हैं। क्या इस किताब को यूं ना देखा जाए कि इंद्राणी मुखर्जी छः साल जो जेल में रही हैं और उनके ऊपर जो बहुत ही हीनियस क्राइम का चार्ज लगा है, जो कि सब जुडिस है, जिस पे बहुत ज़्यादा बात नहीं हो सकती, इसके बावजूद इंद्राणी मुखर्जी खुद को पाक साफ बताने के लिए, खुद को निर्दोष बताने के लिए ही ये किताब लिख रही हैं, इसकी दूसरी और कोई वजह नहीं है।
जी। जी, अभी मैं पहले बात तो मैंने पहले ही बोल चुकी हूँ कि ये किताब में मैंने अपने केस के बारे में कुछ लिखा ही नहीं। पहले तो वो जो बोला जिस दिन वो घटना हुई ये वो, मैं तो वो भी लिख दिया कि मैं तो वो दिन के बारे में बात ही नहीं करूँगी क्योंकि ये मैटर ही सब जुडिस है, तो मैं तो इसमें मेरा जस्टिफिकेशन दे ही नहीं सकती हूँ। पहले बात वो है। दूसरी बात ये है कि सत्य सिर्फ एक होता है।
हम्म,
ये मेरा सत्य, आपके सत्य, उसके सत्य नहीं, सत्य दो नहीं हो सकते हैं, ना ही अर्ध सत्य बोल के भी कुछ नहीं हो सकते हैं।
नहीं हो सकते।
मैं ये चीज़ दावा के साथ कह सकती हूँ, इसीलिए मैंने इसको मैं फिक्शनलाइज करके या एक नॉवेल के तरीका से मैं लिख सकती थी और बोल सकती थी बेस्ड ऑन my life. मैंने ऐसा नहीं किया, मैंने हिम्मत जताया और हर इंसान का नाम मैंने इसमें लिखा, इंक्लूड हर इंसिडेंट के बारे में लिखा और मैंने फुट नोट में हर चीज़ का मैंने लिंक दिया है कि भाई आप देख लीजिए ऐसा ऐसा इन्होंने बोला था, पर ऐसा ऐसा है, विथ एविडेंस मैंने हर चीज़ लिख के दिया है।
हर इंसिडेंट के बारे में आपने इसमें डिटेल लिखा है।
वो मेरे स-, मुझ में उतना हिम्मत इसीलिए था ये बुक लिखने के लिए क्योंकि मैं जो कह रही हूँ ये बुक मेरी आवाज़ है, पहले बात ये है।
दूसरी बात ये है, ये जो बुक है ये प्रतिक्रिया नहीं है, मेरे साथ बहुत गलत हुआ लेकिन ये प्रतिक्रिया नहीं है, ये प्रति उत्तर है। और मैंने इसीलिए वक्त के साथ हर सबूत जुटा के मैंने ये बुक लिखा और यही सत्य है, सत्य यही है। ये मेरा सत्य, इसके सत्य, उसके सत्य नहीं है, सत्य एक ही होते हैं।
अच्छा,
और ये मैं वैलिडेट करके हर चीज मैंने लिखा है इसलिए।
क्योंकि जब आप जेल में रही हैं तो बहुत सारी बातें हुई आपकी, इवन आपके बाल तक पे बात हुई कि कभी बाल सफेद हो जाते हैं, कभी
अरे बाल तो बहुत ही बड़ी बात हो गई, बाप रे, उसके बारे में तो अब बोलिए ही मत। तो
वो उसके दोषी तो हम ही लोग हैं, हम ही लोगों ने सब कुछ किया था, वो तो हमारे ही कुछ।
बस बस। और मेरे, मुझे तो हंसी इस बात पे आती है ज़्यादा कि जिन लोगों ने इतने मेरे बाल के चर्चा किए कि उन्होंने कलर किया, ये किया, सारे के सारे जर्नलिस्ट तो पचास साल के ऊपर है, कोई सत्तर साल के भी थे, तो उनके सिर पे तो एक भी सफ़ेद बाल नहीं है। तो वो तो अपने वो पैदाइशी, वो तो चिता तक भी जाएंगे तो उनके बाल काले ही रहेंगे। तो सिर्फ तो, लेकिन मेरे बाल पे तो बहुत चर्चा हो गई। तो मेरे तो वही मैंने बोला कि मेरे केस के बारे में तो लोग भूल ही गए, तो आप सबको तो खुश नहीं रख सकते हैं। तो जैसे एक बार एक ये मैं आ, मैंने कोर्ट अपीयर हियरिंग में मैंने एक वाइट कलर का सलवार कमीज पहन के गए, तो वाइट कलर, तो अगले दिन एक जर्नलिस्ट में, और बहुत वो सीनियर जर्नलिस्ट है, तो उन्होंने, वो लेडी है, उन्होंने लिख दिया, अरे उन्होंने शायद ये कोई डिज़ाइनर से डिज़ाइन करके ये वाइट अपना इमोशंस दिखाने के लिए। तो मैं सोचा ठीक है भाई, मैं अगले बार मैं फिर जीन्स पहन के जाऊंगी, तो मैं जीन्स और शर्ट पहन के गया, तो दूसरे जर्नलिस्ट ने लिख दिया कि वो तो इंद्राणी मुखर्जी ऐसे गए जैसे वो काला घोड़ा फेस्टिवल में जा रही है, वो कोर्ट नहीं जा रही है। आप किस किस को खुश रखोगे? तो वही बात है, तो सबके सोच और नज़रिया अलग है। तो फिर वो सलवार कमीज पहन के जाने से तो तो भी गलत है, जाए तो भी गलत है, और साड़ी पहन के गए तो वो तो वो तो बिल्कुल ही गलत है, कि तो सेलिब्रेशन हो गया वो, फिर देखिए तो फिर क्या करें, तो आप सबको थोड़ी खुश रख सकते हैं।
जीन्स पहन के जाएं तो भी गलत, फिर तो सेलिब्रेशन हो जाएगा वो। अच्छा, एक लास्ट सवाल बस आपसे, उसके बाद हम बंद करते हैं इसको।
ठीक है।
पीटर से आपकी मुलाकात कब हुई थी आखिरी लास्ट?
अरे हर कोर्ट में होते हैं मुलाकात, हाँ कोर्ट हियरिंग में होते हैं।
कोर्ट हियरिंग में होती है। क्या कर रहे हैं वो इस समय? I N x तो खत्म ही हो चुका है।
नहीं, वो तो शायद अ, कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो <laughs> शायद, लेकिन मैं इतने चर्चा नहीं करती हूँ, खाली हाय बाय होते हैं। मेरे ख्याल से वो रिटायर हो चुके हैं और वो गोवा में है बस।
और अगर कुछ करना चाहते हैं तो मुझे नहीं मालूम, वो सवाल तो आप उनसे पूछिए क्योंकि
और आपकी सिटीजनशिप अब भी ब्रिटिश है?
हाँ जी, जी।
आप अब भी इंडियन सिटीजन नहीं हैं, लेकिन रहती आप यहीं है ना अभी तो फिलहाल?
नहीं, फिलहाल तो हाँ, फिलहाल केस होने तक अगर मेरे को ऐसा मैं बाहर जा सकती हूँ, ऐसा कोई ये नहीं है।
केस चल रहा है तो ये कोर्ट से परमिशन है आपकी?
कोर्ट से नहीं, कोर्ट से मैंने कोर्ट को इन्फॉर्म करना पड़ता है, जो जो मेरा सुप्रीम कोर्ट का बेल ऑर्डर है, ये है कि कोर्ट का परमिशन लेके कोई काम जब हो जा सकता है, ऐसा कोई ये नहीं है।
हम्म
लेकिन जैसे कोई कोई ऑर्डर्स में बेल ऑर्डर की आप बाहर जा ही नहीं सकते हैं, ऐसा मेरा ऐसा ऑर्डर में नहीं।
हम्म मतलब कई बार होता है कि पासपोर्ट जब्त कर लेती है कोर्ट और कहती है
नहीं नहीं, ऐसा अभी तो पासपोर्ट उन्होंने इनफैक्ट मेरे को वापस दे दिया क्योंकि मेरा रिन्यूअल का टाइम आ गया, पासपोर्ट रिन्यूअल का, तो वो सब ये नहीं है।
हम्म
देखिए एज अ ब्रिटिश सिटीजन और किसी को भागना है अभी बहुत, तो यहाँ पे इंडियन सिटीजन कितने भागे हुए हैं <laughs> और अभी तक वापस भी नहीं आए, तो जिनको भागना होता है वो तो भाग सकते हैं।
भागिए।
तो हम क्यों भागे, हम दोषी थोड़ी है कि हम भागेंगे। हम तो सिर उठा के जिस दिन हम जाएंगे, हम सिर उठा के जेल से बाहर आए, हम सिर उठा के ये देश छोड़ के जाएंगे, बस। हम भाग के कहीं नहीं जाएंगे, हम भगोड़े नहीं हैं, बस।
चलिए, चूँकि एक फाइनल कमेंट इस बात पे कि जो भी आपके साथ बीता, मीडिया ने जिस तरीके से आपका ट्रायल किया, हम जैसे लोगों ने जिस तरीके से आपका ट्रायल किया, जितने मुंह उतनी बातें हुई, उस पे आपको एक, चूंकि इसमें आपने एक और भी चीज़ लिखी है कि जो कैरेक्टर एसेसिनेशन से लेकर के और तमाम चीज़ें हुई, जितना पुरुषों ने आपके साथ नहीं किया उससे ज़्यादा आपके साथ महिलाओं ने किया, तो इस पे एक आप फाइनल प्रतिक्रिया आपने जो देना चाहें।
हम्म। जी। मेरा ये सोच है कि अ, ये सिर्फ अक्यूज्ड या लीगल केसेस के बारे में ही नहीं है कि आप जब कोई लेडी को, पर्टिकुलर लेडीज सॉफ्ट टारगेट होते हैं, जेंट्स को थोड़ा कम अटैक किया जाता है। जैसे मैंने ये चीज़ लिखी भी हो कि मेरे साथ और तीन को अक्यूज्ड है जो जेंट्स है, किसी के बारे में वो चार्जशीट में नहीं लिखा है कि ही इज़ एम्बिशियस.
हम्म
अभी पीटर मुखर्जी तो स्टार के सीईओ, अभी एक टाइम में उन्होंने वो गाड़ी के पीछे कपड़े बेचते थे, तो वहां से जाके सीईओ तो बिना एम्बिशन के तो नहीं बने।
नहीं बन सकता है।
उन्होंने, उनके पास एम्बिशन था और उन्होंने मेहनत किया, बहुत मेहनत किया, उसकी वजह से उन्होंने वहां तक पहुंचा। लेकिन या उनके भी शादियां दो बार हो चुके, उनके भी लिव इन रिलेशनशिप्स थे, लेकिन वो सब ना ही कोई जर्नलिस्ट ने बोला, ना ही लिखा, क्योंकि वो मर्द है, वो जायज़ है, वो ठीक है, करेक्ट।
हम्म हम्म सब सब है
लेकिन मेरे बारे में वो सब सब कुछ लिखा क्योंकि मैं लेडी हूँ और मेरा एम्बिशियस होना तो वो चार्जशीट में लिखने वाले, वो हंसने वाली बात है कि चार्जशीट में लिखा कि Indrani Mukerjea is an ambitious woman.
ambitious.
तो मैं, मेरा मीडिया के सामने यही एक ये है, क्योंकि मीडिया ओवरऑल जनता को बहुत प्रभावित कर सकते हैं। पहले बात वो है, क्योंकि जो लोग हैं ना वो सोचते हैं कि जो कुछ भी टेली, मैं क्योंकि खुद मीडिया बैकग्राउंड से हूँ, मैं समझती हूँ कि जो कुछ भी न्यूज़पेपर में छपते हैं, मीडिया टेलीविज़न में बोलते हैं, वो सब सही नहीं होते हैं।
कैसे चलता है वो आप बेहतर जानती हैं।
वो मैं जानती हूँ, लेकिन आम आदमी को वो चीज़ का समझ नहीं है।
हम्म।
वो मान लेते हैं कि भाई ऐसा ही होगा, ऐसा बोला है तो ऐसा ही होगा। तो ये जो गलत इंफॉर्मेशन या कैरेक्टर असैसिनेशन किसी के बारे में, भले वो महिला हो या जेंटलमैन हो, करना नहीं चाहिए। फैक्ट्स आप बोलिए, कोई भी चीज़ एक ओपन कोर्ट में है या कोई भी एक इशू है, आप उसको एड्रेस कीजिए, लेकिन एक सभ्यता से कीजिए। जो कुछ भी कीजिए एक सभ्यता से कीजिए। ऐसा नहीं करना चाहिए कि जो आप गलत इंफॉर्मेशन दे और दूसरी बात है कि पूरे एक परिवार ही बिखर जाए उससे। ये चीज़ एक बहुत गलत चीज़ होते हैं, क्योंकि वो कोई केस को भी प्रभावित करते हैं, केस को भी प्रभावित करते हैं, तो वो थोड़ा गलत चीज़ है, ऐसा होना नहीं चाहिए, मेरा वो राय है। एक रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म होना चाहिए, वही बात है।
चलिए, तो अब तक आपने शीना वोरा मर्डर केस के बारे में जितनी भी बातें सुनी हैं, टीवी चैनलों के ज़रिए, अखबारों के ज़रिए, कोर्ट की चार्जशीट के ज़रिए, वो सब अपनी जगह पे हैं। लेकिन आपको अगर इंद्राणी मुखर्जी का फर्स्ट हैंड अकाउंट जानना है, इंद्राणी मुखर्जी के स्टेटमेंट जानने हैं और इंद्राणी मुखर्जी के बारे में जानना है, जिस पे हम तभी से लगातार लंबी चर्चा कर रहे थे, उनसे बात कर रहे थे, तो ये जो किताब है उनकी लिखी हुई unbroken indrani mukerjea the untold story, ये आपके बेहद काम आएगी। इसमें आपको इंद्राणी मुखर्जी से जुड़े उन हर पहलुओं का जवाब मिल जाएगा जिसको जानने की दिलचस्पी आपको तब भी थी जब वो गिरफ्तार हुई थी, और शायद वो आपको आज भी होगी कि आखिर इंद्राणी मुखर्जी हैं कौन। तो ये किताब है, हार्पर कॉलिंस ने इसको छापा है, पाँच सौ निन्यानवे रुपये की कीमत है और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये पाँच सौ निन्यानवे रुपये की कीमत में ये जो किताब है वो कम से कम आपको इंद्राणी मुखर्जी, शीना वोरा और मीडिया का जो पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको बहुत ही बेहतर तरीके से समझने में आपकी मदद करेगा। तो अभी के लिए शुक्रिया। आप देख रहे थे Uncut.